हलो फैंस मैं अभी अपनी कोकोला के सेंटर में हूँ यहां पर आज मैं गई थी अपने एक ओफिशिल काम से बस मुझे हुआ कि मैं एक बार आप लोगों को भी बताऊं कि किस तरह का है कोकोला से जी और कैसा है यहां का कल्चर तो छोटी छोटी यह जो वीडियोज हैं उसके तरू मैं कोशिश करती हूँ बताने की इवन जब आप या आपके बच्चे जब इंडिया से या किसी भी कंट्री से इश्या की कंट्री से जब आप लोग आते हैं तो क्या क्या चीज़े आपको फेस करनी पड़ती हैं क्या चीज़े अच्छी होती हैं किन चीज़ों को हमें ध्यान रखना होता है तो मैंने अभी इसके वीडियो को रिकॉर्ड करनी के लिए कोई स्क्रिप्ट मनाई है ना मैं बनाना चाहती हूँ क्योंकि scripted videos में मज़ा नहीं आता जो हम लोग बात करते हैं दिल से बात करते हैं और जो चीज मैं face कर रही हूँ या जो चीज मैं आपको बताऊंगी वो मेरी practical मेरे साथ हो रही है वैसे अच्छा है Finland काफी अच्छी country है कि सुकून है यहां पर आपको चोरी वगरा का कोई डर नहीं होता सुकून से आप जा सकते हूं कि सबसे अच्छी चीज यह है कि आपको कि थंडी आप अगर थंड के थंडी आपको अच्छी लगती है तो यह बहुत सुन्दर जगह है हिल स्टेशन आपको लगेगा कि हम लोग हिल स्टेशन में हैं यह देखिए मेरे बाल कैसे उड़ रहे हैं आज हवा चल रही है आज स्नूफल नहीं हुआ है अब यह बरफ पिघल रही है तो अब यह यहां से थोड़े दोनों बाद में यह देखिए दूप भी आ लिए पर ग्यान में दे रही थी आज अपने दिल की बात बता रही थी यह देखिए क्योंकि मैं कोई ही अपने वीडियो में कुछ नहीं सोचती कि मुझे क्या बोलना है क्या नहीं मैं जब भी चलती हूं तो जो मुझे मन में आता है जो मेरे भी मन में आता है मैं वही आपसे बात कर क्यों जस्त लाइक आप एक लाइब वीडियो समझ लीजे बस उसकी लाइब स्प्रीमिंग नहीं करती क्योंकि कई जगह पर मुझे कोई चीज अगर किसी पूछनी पड़े तो मुझे यह रहता है कि लोगों को यहां के यूरोपियंस में यह लोग कोई किसी चीज का अब्ज मुझे खराब कुछ नहीं लगाए कि जिसमें मैं वह चीज बोलू हाँ बस यहां पर एक चीज है लैंग्वेज का इशू है लैंग्वेज अगर आप जानते हैं तो आपको बहुत हैल्प मिलती है और फिनिश लैंग्वेज सीखना इतना इजी नहीं है इनकी और जब हम बहुत बड़े हो जाते हैं जस लैक मी हम लोगों को सीखने में सबसे बड़ी दिकत वहीं आती है क्योंकि हमारा माइंडसेट पढ़ पढ़ के बहुत बोजिल हो चुका होता हम लोगों को नई लैंग्वेज सीखने में हमारी हालत खराब हुजाती है तो मैं यह सारे 60 to 70 percent at this 60 percent तो कम से कम यहां पर जो लोग हैं वो हैं old aged, aged लोग है, senior citizens है, and they are highly active, आप समझे रहे, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, यह में कहावत मेंने बच्पन में सुनती थी, पर यहां पर यह चीज है, यह लोग आपने आपको old मानते नहीं है, यह बोलते है, age is just about numbers, बहुत अच्छा लगता है, यहां के old senior citizens कह लीजे, यह सभी लोग जो हैं, यह इतने energetic होते हैं, जो वाक्य में तारीफे काबिल है, यहां कुछ चीज है खरापी है, यह 18 साल के बाद में अपने बच्चों को, यह लोग बाहर, घर से बाहर, उनको independent करने के लिए छोड़ देते हैं, यानि देशी भाषा में बोलें, तो देशी भाषा में यह मतलब है कि घर से बच्चे को निकाल देते हैं, अब धक्य मार का नहीं निकालते, बच्चे को independent बनाने के लिए उसको free कर दिया जाता है, अब यह आर नाव free, from our side, तुम्हें earn करो, तुम learn करो, तुम जो भी करना है वो करो, पर तुम independent बनो और हमारी जान छोड़ो, यह condition है, अब यह भाईया, यह वाली condition इंडिया, मै तो लागू नहीं होती, यहाँ पर तो हम जब 50 साल के भी हो जाते हैं, तो भी मम्मी पापा कहां जा रहो है रहें, इतकों आजा, anyways, यह old age home है, यह government नहीं, old age homes है, उनको इतना facilitate किया हुआ है, क्योंकि उनको पता है, जब आप बच्चे आपके साथ रहेंगे ही नहीं, आपकी care करेंगे नहीं, कोई आपको care करने वाला, look after करने वाला नहीं होगा था, फिर government नहीं ही, वो step लिया हुआ है, कि इनको retirement benefits, इनकी care करने के लिए, इनकी care करने के लिए यहाँ पर रखा जाता है, अब मैं आपको दिखाती हूँ, यह दिखे, इनकी care करने के लिए रखा जाता हूँ, दिल दुखी हो जाता है कई बड़, कि यह happiest country है तो सही, शायद यह paperों में happiest country है, fact and figure में happiest country है, बड़ जो real happiness है ना, that is really missing, यह लोग बहुत isolated हैं, बहुत तनहा हैं, मैं किसी पर किपड़ी नहीं करना पसंद करती हूँ, पर यह बहुत isolated और बहुत तनहा लोग हैं, जैसे यह रोड दीख रही हैं, आपको पूरी वीरावान, पूरा जंगल साथ मैसूस हो रहा है, अधूरा पंसा लग रहा है, इसी तरह की शायद इन की जिन्दगी है, यह जैसे ओल्ड एजेट पूरे या एजेट वाले फॉर्म में हो जाते हैं, तो फिर गॉर्मेंट ही इनका टेक्यर करती है, फैसिलेटीज बहुत अच्छी दी जाती हैं, पर यहां सबसे ज़्याद जो प्रॉब्लम है वह है डिप्रेशन की, वह चीज हमें नहीं सीखने, हमें जो सीखना है वह सीखना है इन लोगों से, कि अपनी मात्र भाशा को अपने कल्चर को कैसे बचा हैं, पर मेरे इंडिया की बहुत अच्छी चीज है, मेरे इंडिया में सुकून भी है, लोगों के बीच में प्यार भी है, और कहीं न कहीं मरते दम तक, ना छूटने वाला साथ भी है अपनों का, अलव माई इंडिया पर अब आप सोचेंगे कि अगर इफ आई लव माई इंडिया तो वाई दा हैल आइम हीर उसका जवाब है वहिया, रोजी रोटी को लिए आपने को जाना भी पड़ता है फर देश, फिर आएंगे अपने देश, ठीक है, इनसे कुछ चीज़े हैं हरे कंट्री में, जब जब किसी कंट्री में जाऊंगी तो उस कंट्री में क्या अच्छी चीज़े हैं वो मैं आपको जरूर बताऊंगी, क्योंकि सभी लोगों से जब हम कुछ ना कुछ अच्छा सीखते हैं तो हम परफेक्ट बन जाते हैं, और जब हम खुद को ही अच्छा समझते रहते हैं तो आप यकीन मानना आप पतन की ओर जा रहे होते हैं, क्योंकि आप उस समय अपने आपको अपडेट नहीं कर रहे होते हैं, आप आउटडेट हो रहे होते हैं, तो इस्ट और वेस्ट, इंडिया इस बेस्ट, इसके साथ मैं पूंड विराम करती हूं क्योंकि अब मेरा घर आ चुका है, यह मेरा घर है, मुझे बहुत खुशी है कि जून तक यह पेड जुकटीले प्यार दिख रहे हैं, यह सुन्दर से हरे भरे पेड बन जाएंगे, आइम सो हैपी, चलिए, टेक कियर, बाई,